हर्लीन हुई हॉस्पिटलाइजड हर्लीन के चहरे पे आई है गहरी चोटे कलर्स टीवी शो उदारियां के अपकमिंग एपिसोड में हमें यह देखने मिलेगा जैसा कि हर्लीन का बहुत बड़ा एकस्टेंट हो गया था जिसके बाद सारे घरवाले यहीं सोच रहे हैं कि अब हर्लीन उनके साथ नहीं रही और हर्लीन मर चुकी है लेकिन हर्लीन है जिन्दा और हर्लीन है हॉस्पिटलाइजड हॉस्पिटल में हो रहा है हर्लीन का ट्रीटमेंट और हरलीन को आई है बहुत सी गहरी चोटे हरलीन अभी अपने होश वावाज में नहीं है क्योंकि हरलीन को काफी सारी गहरी चोटे आई है लेकिन हॉस्पिटल में चल रहा है हरलीन का ट्रीटमेंट और बहुत ही जल हरलीन आने वाली है अपने होश में हरलीन के चहरे पर आई है काफी सारी गहरी चोटे जिसने उसके शकल को बिगाड़ दिया है लेकिन हर्लीन लड़ रही है जिन्दगी और मौत के बीच और हर्लीन आएगी जिन्दगी में वापस जिसके बाद एकम और नहमत की जिन्दगी में नया तड़का लगाने वाली है हर्लीन तो क्या है आपक